नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिए। आज के इस वीडियो में हम लोग Feeding Power Circuit के बारे में बात करते हैं कि Conventional Loco में जो Feeding Power Circuit है वो कैसे काम करता है। तो यहाँ पे WAG सेवन का Feeding Power Circuit आपके सामने है स्क्रीन पर। इसमें देखिए सबसे ऊपर ओ एच ई वायर है। जब हम पेंटो को रेस करते हैं तो ये पेंटो हमारा ओ एच ई से टच कर जाता है। अगर हम कैब टू में बैठे हैं तो पिछला पेंटो यानी पेंटो वन उठाते हैं और अगर कैब वन में है तो पिछला पेंटो यानी पी टी टू को हम रेज करते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा जो बीच में डीजे लगा हुआ है लोको की छत पर, इसके और पेंटो के बीच में बेलनाकार लोहे की कई राड लगी होती हैं जिनको कि रूफ बार कहा जाता है। ये मालगाड़ी का लोको है तो इसमें एक साइड देखिए हमको तीन रूफ बार दिख रहे हैं और ये जो चौथा है इसको बोला जाता है एच पी टी लिंक। इस तरह मालगाड़ी वाले लोको में टोटल छः रूफ बार होंगे और दो एच पी टी लिंक होगा, एक P T one side H P T one, एक P T two side H P T two. अगर यही पैसेंजर का लोको होगा, यहाँ नीचे लिखा हुआ भी है कि in W A P four loco roof bar zero four, यानी रूफ बार उसमें चार होते हैं और एच पी टी लिंक दो, यानी उसमें फोर प्लस टू होगा और ये मालगाड़ी का लोको है तो सिक्स प्लस टू होता है। ये रूफ बार इंसुलेटर पर लोको की छत पर लगा हुआ होता है और ये जो एच पी टी लिंक होता है, जब पेंटोग्राफ किसी कारण हमारा टूट जाता है तो इस एच पी टी के द्वारा हम इस पेंटोग्राफ को हम इलेक्ट्रिकली आइसोलेट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए डीजे लगा हुआ है। डीजे से पहले यहाँ पे एक ET 1 लिखा हुआ है। ये ET 1 होता है Surz arrester, जो कि लोको की छत पर ही होता है। ये आकाशीय बिजली के सर्ज वोल्टेज से लोको की सुरक्षा करता है। इसमें जो गैप होता है एक सौ अस्सी से दो सौ दस एम एम का गैप होता है। जब आकाशीय बिजली गिरती है लोको पे तो ये गैप हमारा भर जाता है, जिसके कारण आकाशीय बिजली लोको के माध्यम से ग्राउंड हो जाती है। यहाँ लोको की छत पर डीजे लगा हुआ है और डीजे के बाद यहाँ पर ET 2 लगाया गया है, यानी ET 2 DJ close होने के बाद सर्विस में आता है। इसमें गैप होता है सत्तर से लेकर नब्बे एम एम और ये गैप तब भरता है जब किसी कारण से जो हमारा मेन ट्रांसफार्मर है उसमें किसी कारण से वोल्टेज अधिक हो जाए। जैसे अगर हम कम गैप देकर बार बार डीजे क्लोज करते हैं उस समय इस ट्रांसफार्मर में हाई वोल्टेज उत्पन्न होता है जो कि ET 2 के द्वारा ग्राउंड हो जाता है और लोको की सुरक्षा प्रदान करता है। यहाँ राइट में देखिए एक HOM handle दिया हुआ है जो, जो कि बीवी बॉक्स में HOM handle लगा होता है। जब बीवी बॉक्स से एच ओ एम को ऑपरेट करते हैं तो एक सिरा इसका डीजे के ऊपर से जुड़ा है और दूसरा सिरा इसका डीजे के नीचे से जुड़ा हुआ है। यानी जब हम HOM handle को ऑपरेट करते हैं तो उसके एक सिरे से हमारे रूफ ऑपरेटर्स ग्राउंड होते हैं और दूसरे सिरे से हमारा एच टी सी ग्राउंड होता है।
ये जो हमारा ET 1 होता है, इसमें स्पार्क ओवर वोल्टेज 125 केवी होता है और जो ET 2 होता है उसका स्पार्क ओवर वोल्टेज 67.5 केवी होता है। मतलब जब 125 किलोवाट तक वोल्टेज आ जाएगा उस समय हमारा ET 1 सर्विस में आएगा और जब 67.5 केवी वोल्टेज आ जाएगा ट्रांसफार्मर में उस समय हमारा ET 2 का जो गैप है वो फिल हो जाएगा और ये सारा वोल्टेज हमारा ग्राउंड हो जाएगा। इस तरह ये ET 1 और ET 2 loco की सुरक्षा करती है। डीजे के नीचे देखिए यहाँ पे QLM लिखा हुआ है। ये QLM हमारा ट्रांसफार्मर का ओवर करंट रिले होता है और इसको एक TFILM, एक करंट ट्रांसफार्मर होता है TFILM, इसके द्वारा QLM को हम करंट देते हैं। इस TFILM का प्रिंसिपल स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की तरह होता है और इसका ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो 50:1 होता है। यानी जब TFILM को साढ़े चार सौ एम्पियर करंट मिलता है उस समय QLM को 9 एम्पियर करंट मिलता है और ये QLM operate होती है, जिसके कारण इसका NCI MTDJ branch पे खुलता है और DJ हमारा खुल जाता है। ये करंट जो हमारे मेन ट्रांसफार्मर में आता है ये A33 और A0 bushing के द्वारा मेन ट्रांसफार्मर के वाइंडिंग को सप्लाई मिलता है और ये एक ऑटो ट्रांसफार्मर है, इससे सेकेंडरी वाइंडिंग में तब करंट जाएगी जब हम MP से नाच लेंगे और एक साइड हमारा A0 और A1 bushing से ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर के वाइंडिंग में इंडक्शन के थ्रू करंट चला जाता है। इस GR में जो करंट जाता है वो MP के थ्रू जाता है। ये जो मेन ट्रांसफार्मर है एक ऑटो ट्रांसफार्मर है जिसमें एक ही वाइंडिंग होती है और जीरो सहित कुल 33 टैप इसमें होते हैं और हर टैप में हमारे जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो 30 होती हैं। तो 30 गुणे 32, क्योंकि जीरो पे तो एक भी नहीं रहेगा, बाकी 33 के लिए 32, ये टोटल हो जाएगा 960 और 80 टर्न्स और हमारी एक्स्ट्रा होती है जो एज ए रेजिस्टेंस का काम करती है। कुल मिला के इस पूरे TFWR के वाइंडिंग में 1040 नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं। जब MP से हम नाच लेते हैं, जैसे हमने जब MP से कोई नाच नहीं लिया है तो हमारी ये जीरो वाले से सप्लाई हमारी आगे बढ़ेगी, यानी कोई भी सप्लाई आगे नहीं जाएगी। जब MP से एक नाच लेंगे तो पहले टैप पे हमारा ऑटो ट्रांसफार्मर आ जाएगा, यानी सेकेंडरी वाइंडिंग में हमारी 30 नंबर ऑफ टर्न्स हो जाएंगे। इस तरह जैसे जैसे हम नाच लेंगे नंबर ऑफ टर्न्स हमारे ऑटो ट्रांसफार्मर के टैप के थ्रू बढ़ते जाएंगे और उस हिसाब से हमारी ये TFP हमारी चार्ज होती रहती है।
ये जीआर के माध्यम से होता है और ये जो जीआर है ये एक वृत्ताकार ड्रम होता है। इसमें दो रेल होती हैं, एक आउटर रेल होती हैं, एक इनर रेल होती हैं। आउटर रेल आड नाच के लिए और इनर रेल हमारी इवन नाच के लिए होते हैं। और दोनों रेल के बीच में एक जीआर शाफ्ट लगा रहता है जिससे कॉन्टैक्ट आर्म जुड़ा रहता है और दोनों रेल के पास कई सेगमेंट लगे रहते हैं। और जब हम एमपी से नाच लेते हैं तो कॉन्टैक्ट आर्म के चलने से कॉन्टैक्ट सेगमेंट के होते हुए बिजली की सप्लाई कॉन्टैक्ट रोलर की सहायता से सर्कुलर रेल में चली जाती है और CGR के माध्यम से यही सप्लाई हमारे टीएफपी को मिल जाती है। यहाँ पे सरल भाषा में ये समझिए कि जीआर में हमारे दो रेल हो गई, एक आउटर एक इनर। तो आउटर पे हमारे आड नाच के लिए आउटर जिम्मेदार है और इनर रेल जो है वो इवन नाच के लिए जिम्मेदार है। जब हम नाच लेते हैं तो ये हमारा जीआर घूमता है और इन दोनों रेल से हमारे कैम कॉन्टेक्टर जुड़े हैं, तब ये कैम कॉन्टेक्टर क्लोज होते हैं और उसके माध्यम से हमारी जो ऑटो ट्रांसफार्मर से हमारे सप्लाई आ रही है एमपी के द्वारा जो हम नाच ले रहे हैं, तो ऑटो ट्रांसफार्मर के द्वारा टैप से जो सप्लाई आ रही है वो इन CGR के माध्यम से टीएफपी को जाती है और हमारी टीएफपी चार्ज हो जाती है। अब ये जो CGR हैं ये हमारे पास तीन हैं, तो आड में हमारा CGR 1 क्लोज होता है और इवन नाच पे हमारा CGR 2 और 3 दोनों क्लोज होता है और बिटवीन नाच केवल केवल हमारा CGR 2 क्लोज होता है। और यहाँ पे आपको दो रेजिस्टेंस दिख रहा होगा, एक होता है RGR, एक होता है RPGR। तो RPGR इनर रेल और आउटर रेल के बीच में होता है। ये जीआर का परमानेंट रेजिस्टेंस है। इसका काम ये होता है कि टैप चेंजिंग के समय जो फ्लैशिंग उत्पन्न हो रही है उसको कम करना है। हालांकि CGR 1 2 3 के ऊपर भी हमारे आर्क शूट लगे होते हैं फ्लैशिंग को कम करने के लिए। इस RPGR का मान 97 किलो ओम होता है और ये CGR 1 2 3 के नीचे HTC में लगा होता है। RGR जो है वो CGR 2 और 3 के बीच में लगाया गया है और ये बिटवीन नाच सर्विस में आता है। इसका मान 1.6 ओम होता है। यदि इस रेजिस्टेंस में ज़्यादा देर तक करंट फ्लो होगा तो ये जल जाएगा, इसलिए इसकी सुरक्षा के लिए Q44 relay में 0.6 सेकंड का टाइम लैग दिया गया है और Q44 branch पे GR open on between notch का इंटरलॉक दिया गया है, ताकि अगर इसमें ज़्यादा देर तक सप्लाई जाए तो Q44 की सप्लाई कट जाए और डीजे हमारा खुल जाए, जिससे RGR जलने से बच जाए। RGR HTC में CGR 1 2 3 के पीछे इस टाइप के डिज़ाइन में लगा हुआ होता है। जब एमपी से हम नाच लेते हैं तो एमपी के पोजीशन के अनुसार हमारी इनर रेल या आउटर रेल, इन दोनों के माध्यम से CGR के थ्रू हमारी टीएफपी चार्ज हो जाती है और म्यूचुअल इंडक्शन द्वारा TFP one traction power circuit number one को और TFP two traction power circuit number दो में करंट भेजती है, जो कि ट्रैक्शन मोटरों में जाता है और हमारी गाड़ी चलती है। इस सर्किट से इंटरव्यू में कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव, वो हम नेक्स्ट वीडियो में उससे रिलेटेड क्वेश्चन के बारे में और डिस्कस कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.